Hello guys, welcome back to my channel. आज मैंने किया है eid makeup look. मैंने अपनी सिंपल सोवर कुर्ती के साथ थोड़ा सा अपना मेकअप हैवी करने की कोशिश की है। अपनी जो आईज़ हैं उन्हें बोल्ड करा है मैंने। वैसे तो आ, इस बार की ईद ज़्यादा जोर शोर से नहीं होने वाली है क्योंकि कोविड टाइम है, तो बहुत सिंपल ही रहने वाली है। तो उसी अकॉर्डिंग मैंने अपना लुक क्रिएट किया है। मैंने ज़्यादा हैवी ड्रेस के साथ नहीं किया है, पर हाँ मैंने अपने हेयर स्टाइल में आ, सेंटर में पार्टीशन किया है। तो अगर आप चाहें तो आप मांग टीका लगा सकते हैं। I don't know उसे क्या कहते हैं जो ईद वगैरह पे या आप लोग लगाते हैं, मुझे नहीं पता। अगर आप किसी को पता है तो मुझे कमेंट डाउन करें, और अगर आप चाहते हैं तो उसे लगा सकते हैं। साथ ही साथ अपनी आप थोड़ी ज्वेलरी हैवी कर सकते हैं। आ, हाथों में जैसे मैंने एक एक, एक कड़ा डाला है, अगर आप चाहें तो उसके साथ कुछ और कर सकते हैं। अपनी इयररिंग्स हैवी कर सकते हैं अगर आप थोड़ा हैवी चाहते हैं तो। तो चलिए अब ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो मैंने सबसे पहले अपनी कुर्ती पहले पहन ली थी, मेकअप मैंने बाद में किया है। आ, लेकिन मैं अपना स्किन केयर कर चुकी हूँ, मॉइस्चराइज़र, लिप बाम और मैं हल्का सा सीरम। वैसे समर का टाइम है तो सीरम की ज़्यादा नीड नहीं है, पर मैंने फिर भी हल्का सा यूज़ कर लिया है क्योंकि काफ़ी देर रहता है eid makeup look जो होता है हमारा, तो उस पर थोड़ा ड्राइनेस ना आ जाए, इस वजह से मैंने सीरम यूज़ किया था। पर अब सबसे पहले मैंने यहाँ यूज़ किया है फेसेस कनाडा का प्राइमर। ये अल्टाइन प्रो प्राइमर है, अच्छा प्राइमर है बट थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। अगर आपको कोई अफोर्डेबल कैटेगरी में चाहिए तो आप एन वाई का ट्राई कर सकते हैं, वो बहुत अच्छा प्राइमर है। ये भी अच्छा है बट थोड़ा सा आ, ये ट्रांसपेरेंट बेस नहीं है एक्चुअली। आपने ज़्यादातर प्राइमर ट्रांसपेरेंट बेस देखे होंगे, ये ऐसा नहीं है। ये ऐसा लगता है देखने में जैसे फाउंडेशन होता है ना, इस टाइप सा लगता है ये। मैंने अभी आपको यहाँ दिखाया भी था कि इसमें थोड़ा सा ना क्रीम क्रीम कलर का है ये, और मुझे ज़्यादा नीड नहीं है लगाने की, तो मैं हल्का ही लगाऊंगी क्योंकि मैंने अच्छे से अपना स्किन केयर कर लिया है। पोर्स मेरे इससे मिनिमाइज़ हो जाते हैं और अच्छे से मेरी स्किन हाइड्रेट हो जाती है। मैंने अपने फेस पे अच्छे से लगा लिया है, अपने आइज़ के ऊपर भी मैं इसी प्राइमर को यूज़ करूँगी। फिर मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ लैक्मे एब्सोल्यूट का फाउंडेशन। ये मुझे बहुत अच्छा लगता है फाउंडेशन। आपने ज़्यादातर मेरी वीडियोस में देखा होगा, इसका आप टेक्सचर देख सकते हैं, इतना ज़्यादा सॉफ्ट वाला है। अगर आप हाथ में ही लेंगे ना उससे ही आपको पता लग जाएगा। और इसलिए आज मैंने ये डिसाइड किया कि आज मैं ब्यूटी ब्लेंडर का यूज़ नहीं करूँगी, आज मैं अपने हाथों से ही, अपनी फिंगर की हेल्प से ही ब्लेंड करूँगी फाउंडेशन, क्योंकि ये इतना स्मूथली इस, इसका ब्लेंड हो जाता है। मुझे बहुत पसंद है वाला फाउंडेशन। अगर अभी तक आपने ये ट्राई नहीं किया है तो आप इसे करके देखिए। मेरी स्किन टोन के अकॉर्डिंग मुझे ये बेस्ट लगता है फाउंडेशन। आपकी भी अगर मेरी जैसी कुछ स्किन टोन है तो आप ये वाला फाउंडेशन यूज़ कर सकते हैं। पर शेड वगैरह आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मैं सारे लिंक वहाँ आपको दे दूँगी, आप वहाँ पे जाके चेक कर सकते हैं। अब मैंने अपनी फिंगर की हेल्प से ही ये ब्लेंड किया और आप देख सकते हैं कितनी इजीली ये ब्लेंड हो रहा है। हाँ, थोड़ी सी फास्ट स्पीड पर ज़रूर है, पर ये बहुत इजीली ब्लेंड हो गया था। मुझे बिल्कुल प्रॉब्लम नहीं होती इस फाउंडेशन को ब्लेंड करने में। आप देख सकते हैं मेरी स्किन बड़ी इवन सी लग रही है, ऐसा नहीं लग रहा होगा कि कहीं ज़्यादा है या कहीं कम। अच्छे से ब्लेंड मैंने कर लिया है।
अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर। ये मैंने अभी अभी मंगवाया था, आ, आपके सामने ही खोल रही हूँ, मैंने अभी तक इसे यूज़ नहीं किया है। हो सकता है मैं पर्पल हॉल बनाऊँ तो आपको उसमें भी दिखाऊँ मैं। वैसे तो यहीं आपको मैं इसका डायरेक्ट रिजल्ट दिखा ही रही हूँ कि कैसा है ये। तब देख सकते हैं स्विस ब्यूटी का है और सबसे अच्छी बात कि अफोर्डेबल कैटेगरी में है। इससे पहले आपने ज़्यादातर मेरा कंसीलर जो देखा होगा, मेबलिन का देखा होगा, वो थोड़ा सा बिट एक्सपेंसिव है आ, इसके अकॉर्डिंग, तो इसलिए मैंने सोचा कि थोड़ा सा अफोर्डेबल कैटेगरी में कोई कंसीलर ऑर्डर करते हैं, तो मैंने स्विस ब्यूटी का किया। बहुत अच्छे रिव्यूज़ हैं इसके और फिर मैंने जब इसे यूज़ किया तो मुझे अच्छा भी लगा यार, अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। अभी आप देखना, मैं अपनी फिंगर से ब्लेंड करूँगी और जो भी मेरे डार्क स्पॉट्स वगैरह थे स्कार से अच्छे से हाइड कर दिए थे इस कंसीलर ने। आप में से कोई सोच रहा होगा कि बहुत हल्का कंसीलर यूज़ किया इसने तो, बट हाँ मुझे ज़्यादा नीड ही नहीं लगती है कंसीलर यूज़ करने की। आपने ज़्यादातर देखा होगा मैंने बहुत कम ही कंसीलर यूज़ करती हूँ, क्योंकि ना कंसीलर का ज़्यादा मेन काम क्या होता है, जो हमारे काफ़ी निशान वगैरह होते हैं फेस पे, उसे हाइड करने में ज़्यादा काम आता है, या किसी के ज़्यादा डार्क सर्कल हैं, मेरे इतने हैं नहीं तो मुझे नीड नहीं लगती है। चलिए अब यहाँ यूज़ कर रही हूँ मैं पर्पल का कॉम्पैक्ट। अब समर का टाइम है तो मैं ये नहीं कहूँगी कि आप बहुत हल्का ही कॉम्पैक्ट यूज़ करना, ड्राई हो जाएगा फेस, ऐसा नहीं कहूँगी। यहाँ पर मैंने बहुत अच्छे से यूज़ किया है क्योंकि समर में फेस थोड़ा ऑयली ऑयली हो जाता है, तो सेट करना ज़रूरी है जिससे फेस ऑयली ना लगे, इसलिए मैंने यहाँ पे बहुत अच्छे से कॉम्पैक्ट ये पर्पल का यूज़ किया था। अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ रिवॉल्यूशन की रिलोडेड पैलेट है, ये my favourite palette है, न्यूड पैलेट है, वैसे तो कलरफुल नहीं है इसमें, न्यूड पैलेट है, मतलब न्यूड शेड ही है इसमें। मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, मैंने इससे काफ़ी लुक क्रिएट किए हैं, मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है। इससे आप ब्लैक स्मोकी आई, इस पर आप ब्राउन आईज और अच्छे खासे ट्रांजिशन कलर्स हैं, मुझे काफ़ी पसंद है। मेन बात यह है इसकी कि ज़्यादातर हमें आई मेकअप बहुत कभी-कभी डेली वगैरह में ज़्यादा हैवी नहीं करना होता, तो मैं इसी पैलेट से करती हूँ जब मुझे light makeup करना होता है। तो मैं यहाँ पहले क्या कर रही हूँ, एक लाइट ब्राउन कलर लिया है मैंने, उससे थोड़ा सा बेस अपना बनाया है। वैसे तो मेरा जो आई मेकअप है वो बिल्कुल अलग होने वाला है, पर मैंने चाहा कि थोड़ा सा आप पहले एक बेस बना लूँ लाइट ब्राउन से, मैंने वो बना लिया और अब फिर मैं ले रही हूँ एक अपनी कलरफुल पैलेट, ये वाली।
और हल्की सी क्रीज भी ड्रॉ करी।
अब इसमें से मुझे कलर पिक करना है, पर मुझे समझ ही नहीं आया कि मैं कौन सा कलर पिक करूं अपनी कुर्ती के अकॉर्डिंग, क्योंकि मेरी कुर्ती का कलर बहुत ही ज़्यादा डिफरेंट सा लग रहा था, समझ ही नहीं आ रहा था पिंक पिंक टोन में, पीच टोन में कौन सा, पर मुझे फाइनली एक कलर मिला। आ, ये मैं आपको दिखा रही हूँ, ये वाला।
ये वाला मुझे कलर मिला, ये थोड़ा सा मैच करा मेरी कुर्ती के साथ, तो मैंने यही पिक किया। आ, ये थोड़ा डार्क पिंक कह सकते हैं आप, आ, मतलब डार्क पिंक और मर्जेंटा के बीच में आप मान लीजिए, ऐसा कुछ कलर था ये। तो मैंने अच्छे से अपनी इसके आईज़ पे लगा लिया है। अच्छे से ब्लेंड करूँगी, ऐसा नहीं कि सिर्फ मुझे रखना है, मैं ब्लेंड करूँगी क्योंकि मुझे अच्छे से अपनी क्रीज वगैरह ड्रॉ करनी है, क्योंकि मेरे को आज देना था थोड़ा golden glittery makeup, eye makeup मतलब। तो मैं बेस जो चाह रही थी वो ऐसा पीच पीच या मतलब पिंक टोन में चाह रही थी, और मैं ऊपर से गोल्डन ग्लिटर यूज़ करने वाली हूँ, तो इसलिए मैंने यहाँ पे पहले ये पिंक कलर से किया है और साथ ही साथ मैंने अपनी लोअर वाटर लाइन पे भी इसे यूज़ कर लिया। आप देख सकते हैं मैंने अपनी एक आई में कर चुकी हूँ। अब हम करेंगे अपनी दूसरी आई में, जैसे मैंने किया उसमें ऐसे ही मैं करूँगी, अच्छे से अपनी क्रीज वगैरह ड्रॉ करके और लोअर वाटर लाइन पे भी लगा लूँगी। तो यहाँ मैं लगा चुकी हूँ, आप देख सकते हैं। और अभी आप दिख आपको लग रहा होगा कि हाँ मेरी कुर्ती से मैच कर रहा है ये। फिर मैंने यहाँ लिया है ये स्विस ब्यूटी का, ये ये भी स्विस ब्यूटी का गोल्डन ग्लिटर है ये। आ, शेड आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं है क्या था, पर गोल्डन टोन में था, तो मैंने ये वाला शेड यूज़ किया और I love this shade. मतलब मुझे इतना बढ़िया लगा यार ये गोल्डन ग्लिटर। एक्चुअली ना लिक्विड ग्लिटर बहुत अच्छे होते हैं, ये ब्रश से यूं ही लग जाते हैं, ज़्यादा कुछ करना भी नहीं पड़ता, मतलब बहुत ईजिली लग गया। आप देख सकते हैं मैंने इसी ब्रश में जो इसके साथ आया था इससे ही अपने पूरी आई पे ऊपर मतलब अपर आई पे अच्छे से लगा लिया। और फिर क्या हुआ, हल्का सा ना कहीं ब्रश से थोड़ा ज़्यादा हो गया, तो मैंने अपने छोटा सा एक ब्रश लिया, उसकी हेल्प से अच्छे से ब्लेंड कर लिया, जिससे कहीं ज़्यादा कम ना लगे। वैसे ये मैं फ़र्स्ट टाइम यूज़ कर रही थी तो इसलिए ऐसा हो गया। अगर आप एक दो बार कर लेंगे तो आपको ज़्यादा और कोई ब्रश की नीड नहीं होगी, आप इसी ब्रश से अच्छे से लगा लेंगे, जैसे मैंने सेकंड आई। लिक्विड ग्लिटर बहुत अच्छे होते हैं, अगर आपने अभी तक ट्राई नहीं किया है तो आप करिए, क्योंकि अगर जब भी आप कर लेंगे तो आपको इनसे प्यार हो जाएगा, क्योंकि बहुत अच्छे लगते हैं ये। फिर अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ एन वाई बे का आईलाइनर। आईलाइनर की नीड वैसे तो नहीं थी, मैंने ग्लिटर से ही काफ़ी अच्छा लुक कर लिया था, पर मुझे लगा कि थोड़ा सा ना पतला पतला सा काजल, वो सॉरी पतला पतला सा आईलाइनर लगा लेते हैं, थोड़ा सा और लुक अच्छा लगेगा। तो मैंने बहुत पतला सा आईलाइनर लगाया।
मैंने कोई विंग नहीं बनाया है, मैंने सिर्फ अपने लास्ट कॉर्नर तक आई के आप पतला सा आईलाइनर लगाया है। अब आप देख सकते हैं मेरी आईज़, ये आपको मेरे फेस पे थोड़ी जो टेंशन दिख रही होगी वो इस वजह से क्योंकि बेबी सो रहा था, मुझे लग रहा था वो उठ ना जाए। तो ये था मेरा फाइनल आई मेकअप लुक। अब मैं लगाऊंगी मस्कारा। <laughs> अभी नहीं, हाँ अभी तो लुक इनकम्प्लीट है मेरा, अभी ये फाइनल नहीं है। पहले हम मस्कारा लगा लेते हैं। तो ये जो था ये मेबलिन का हाइपर कर्ल मस्कारा था, मुझे बहुत पसंद आया ये मस्कारा। इससे पहले मैं जो मस्कारा यूज़ कर रही थी अब वो मुझे इतना पसंद नहीं था, पर ये मुझे सच में बहुत पसंद आया। इससे मेरी आईलैशेस काफ़ी अच्छी दिखाई देती हैं, अच्छी से उठ उठी हुई दिखाई देती हैं और बहुत ज़्यादा डार्क सी लगती है। मतलब मुझे बहुत पसंद है ये वाला मस्कारा। इसका ब्रश भी जो है ना वो थोड़ा सा कर्व स्टाइल में है। अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ पर्पल का काजल। वैसे तो आपने ज़्यादातर मेरी मेकअप वीडियोस में देखा होगा कि मैं वाइट काजल ज़्यादा यूज़ करती हूँ, मुझे क्योंकि पसंद वाइट काजल है। ब्लैक काजल से थोड़ा मुझे लगता है कि फैल जल्दी जाता है और उससे फिर आईज बहुत काली काली लगती हैं। बट मैंने आज के मेकअप के लिए ब्लैक काजल यूज़ किया और आप देख सकते हैं मेरी आईज़ कितनी अच्छी लग रही है, एक अलग ही लुक बदल गया काजल से। देखने में तो अच्छी लग, काजल फैल जाए ना तब बहुत बुरा लगता है।
बट अगर
चलिए अब मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ फेसेस कनाडा की ये फ्रेश पैलेट। ये भी बहुत अच्छी पैलेट है, इसमें आपको तीनों मिल जाएंगे, कॉन्टोरिंग पार्ट भी मिल जाएगा, ब्लश पार्ट भी मिल जाएगा और हाइलाइटर पार्ट भी मिल जाएगा। और पैलेट की जो मेरे फेवरेट हैं वो दो हैं, एक कॉन्टोरिंग और एक ब्लश पार्ट। ब्लश पार्ट तो मुझे बहुत ज़्यादा पसंद है, इतना मैट फिनिश देता है। पर यहाँ मैं थोड़ा हल्का ही यूज़ करूँगी, आप देख सकते हैं ज़्यादा नहीं करने वाले हैं ना आज, हम थोड़ा हल्का ही रखने वाले हैं। बस मैंने थोड़ा अपना आई मेकअप को जो है वो हैवी रखा, वैसे मैं थोड़ा हल्का ही रखूँगी। रीज़न क्यों वो मैं आपको पहले बता चुकी हूँ। तो मैंने ब्लश पहले लगा लिया, मैं लग करूँगी अपने फेस के अच्छे से कॉन्टोरिंग, क्योंकि आपको लग रहा होगा कि फेस इसका बड़ा सफ़ेद सफ़ेद लग रहा है, लेकिन थोड़ी देर में ना अपना आप सेट हो जाता है। जब तक आपका मेकअप कंप्लीट ना हो जाए जब तक जज मत करिए और लास्ट तक देखिए, आपको पता लग जाएगा फाइनल जो होगा लुक। आप यहाँ अच्छे से मैंने अपने चिक एरिया की और अपने मैं फॉरहेड पे करूँगी, नोज़ पे करूँगी, और अपने अच्छे से पूरे फेस की कॉन्टोरिंग कर लूँगी। कॉन्टोरिंग ज़रूरी थी इसलिए मैंने करी, वैसे बहुत कम यूज़ करती हूँ, पर आज मुझे लग रहा था कि आज मुझे अच्छे से करनी चाहिए, एक अच्छे से शेप देनी चाहिए, तो मैंने दी। मैं यहाँ हाइलाइटर यूज़ कर रही थी, पर मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा मैट लुक देते हैं, ज़्यादा चमकीला सा नहीं बनाते हैं, थोड़ा सा मैट देते हैं, इसलिए मैंने बहुत हल्का हल्का, ऐसा लग रहा था जैसे मैं सिर्फ ना नाम देने को हाइलाइटर लगा रही हूँ। आपको ऐसे लग रहा होगा मेरे हैंड से कि लगा भी रही है या बस ऐसी कर रही है, पर सच में मैंने बहुत हल्का ही लगाया क्योंकि मुझे थोड़ा आज मैट लुक देना था। तो ये था मेरा फाइनल। अब रहेगी लिपस्टिक, जिसका मुझे शेड समझ नहीं आ रहा था मैं इसके साथ कौन सा शेड यूज़ करूं। इतनी सारी लिपस्टिक है पर फिर भी ये समझ नहीं आया कि कौन सा शेड यूज़ करूं। फिर ऐसे टाइम के लिए मेरी ऑल टाइम जो फेवरेट होती है वो ये वाली होती है कि मेबलिन की क्रीमी मेल I don't know उसका क्या नाम था, न्यूड मतलब शेड था ये, मुझे एग्जैक्टली नेम नहीं पता, आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, लेकिन न्यूड शेड में था। मुझे बहुत पसंद है ये वाली। मुझे जब भी कुछ लिपस्टिक समझ नहीं आती है तो मैं यही वाली लगाती हूँ और इतनी अच्छी भी लगती है ना, सब चीज़ों के साथ चल भी जाती है। तो फाइनली मैंने लिपस्टिक लगा ली है, आप देख सकते हैं। आज मैंने आईब्रो नहीं करी। आईब्रो एक्चुअली मैं सही बताऊँ तो मैं आईब्रो फिल करनी अपनी भूल गई थी, बट बाद में लगा कि चलो ज़्यादा नीड भी नहीं लगी, सही है, ऐसी ख़ास ज़रूरत भी नहीं लगी, वैसे भी हम ज़्यादा हैवी करने ही कहाँ रहे हैं। फिर मैंने अपना हेयर स्टाइल बनाया, देख सकते हैं मैंने थोड़ा सा अब पार्ट क्लिप डाली है, एग्जैक्टली तो नहीं डाली कि मैंने कैसे बनाया, पर थोड़ा थोड़ा सा आपको इससे आइडिया हो जाएगा कि मैंने अपना हेयर स्टाइल कैसे बनाया। मैंने सेंटर से पार्टीशन किया आज, क्योंकि अगर कोई इंटरेस्टेड हो मांग टीका वगैरह लगाने में तो इस कुछ खास नहीं, बस मैंने हल्के से आगे से ट्विस्ट करती चली गई हूँ मैं नॉर्मल, और थोड़े से ही मैंने आगे से हल्के से छोटे छोटे जो बेबी हेयर होते हैं ना वो निकालने की कोशिश करी, वही निकाल दिए हल्के हल्के से, और फाइनल मेरा ये हेयर स्टाइल कंप्लीट हो गया। अब थोड़ा सा हम अपने एक्सेसरीज की तरफ आएंगे कि हमें क्या क्या लगाना है, लेकिन हाँ इससे पहले एक चीज़ रह गई है, वो अभी मैं आपको बताती हूँ क्या ज़रूरी है। वो मुझे आज मेरा बड़ा मन था उसका यूज़ करने का, अब वो थी बिंदी, जो अभी इस क्लिप में नहीं है, आगे वाले क्लिप में है। लेकिन सबसे पहले मैं पहन लेती हूँ अपने इयररिंग्स। इयररिंग्स आप बताइए, मैं ये मैंने यहाँ तीन यू निकाले थे, मुझे समझ नहीं आ रहा था इन तीनों में से कौन से पहनूँ। मुझे थोड़े हल्के ही रखने थे, इसलिए मैंने वो पहले वाले नहीं पहने, हैवी हो जाते, इसलिए मैंने आ, ये वाले पहने। ये ना तो ज़्यादा हल्के लग रहे थे और ना ज़्यादा हैवी, तो मैंने यही पहन लिए। ये काफ़ी पसंद है मुझे इयररिंग्स। ज़्यादातर मेरी ड्रेसेस कोई गोल्डन से रिलेटेड कोई ड्रेस होती है तो उस पर चली जाते हैं। अच्छे लग रहे हैं ना, इसमें नीचे वाइट कलर के स्टोन्स भी हैं, तो वो और ज़्यादा लुक देता है, अच्छा लगता है उससे। फिर मैं सिर्फ अपने हाथों में एक एक कड़ा डालूँगी, ज़्यादा कुछ नहीं करूँगी। आ, वही है यार, सिंपल रखना है, मैं वही अगेन फिर वही कह रही हूँ, थोड़ा सिंपल ही रखना है। मैंने जो हाँ नेल पेंट लगा रखी है वो ट्रांसपेरेंट बेस और उसमें हल्के हल्के ग्लिटर पार्टिकल हैं, तो आपको ऐसा लग रहा होगा कि मैंने कुछ भी नहीं लगा रखा, बट मैंने लगाई थी पर वीडियो में आया ही नहीं क्लियर। अब मैंने यहाँ लगाई है स्टोन वाली बिंदी, आज मेरा बड़ा मन था, बहुत अच्छी भी लग रही थी इससे। फिर मैंने यहाँ दुपट्टा निकाला अपना, ये न्यू दुपट्टा है, मैंने अभी तक यूज़ नहीं किया है। और हाँ, अब मेरी कुर्ती और दुपट्टा जो है अब वो लोकल मार्केट का है, तो मैं इसका लिंक नहीं दे पाऊँगी आप लोगों को, पर हाँ जितने भी मैंने मेकअप प्रोडक्ट्स यूज़ किया रहे हैं उन सब के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। तो फाइनली मेरा ये लुक कंप्लीट होता है और आप लोग के सामने है। और मुझे प्लीज़ यार कमेंट डाउन करके तो बताया करें आप लोग कि आप लोग कैसी लग रही है मेरी वीडियो, क्योंकि अगर आप लोग कमेंट नहीं करोगे तो मैं कैसे मोटिवेट होंगी, कैसे मुझे पता लगेगा कि आप लोगों को पसंद आ रही है नहीं आ रही है। अगर आपको कोई मिस्टेक लगती है तो भी आप मुझे कमेंट डाउन करके बताएं, या आप किससे रिलेटेड और वीडियो चाहते हैं तो उसके बारे में भी मुझे कमेंट डाउन कर सकते हैं। तो बस आज की वीडियो यही थी। I hope आप लोगों को पसंद आई हो। पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। और हाँ, जाने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.